Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ एक review वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें मैं आपको एक न्यूट्रल eyeshadow palette का review बताने वाली हूँ। ये जो पैलेट है ये हिलेरी रोडा कंपनी का है। इसे आप अमेज़ॉन से बाय कर सकते हैं। इसका जो शेड है वो ज़ीरो वन है। इसकी एक्सपायरी डेट जो है वो फोर इयर्स है, तो आप इसे आसानी से फोर इयर्स तक यूज़ कर सकते हैं। इसकी सारी इंग्रेडिएंट लिस्ट भी दी हुई है बैक में, तो आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। ये जो पैलेट है वो काफ़ी अच्छा है daily wear के लिए और आप इसे आसानी से पार्टीज़ के लुक भी क्रिएट कर सकते हैं। ये जो हमारा एनास्तासिया का मॉडर्न रेनेसांस पैलेट आता है, जो कि काफ़ी महंगा रहता है, उसका ड्यूप है। तो आप देख सकते हैं जो शेड्स हैं वो काफ़ी सिमिलर हैं देखने में, बिल्कुल ऐसे दिखते हैं जैसे कि सेम पैलेट हो। और इसका जो प्राइस डिफरेंस है वो बहुत ही ज़्यादा है। ये वाला जो पैलेट है वो सिर्फ आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में मिलता है और जो एनास्तासिया का पैलेट है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का मिलता है। सबसे अच्छा शेड्स ये ये वाला है जो ये मॉव रेड कलर का है। ये बहुत ही बढ़िया लगता है आइज़ पे और एक बहुत ही अच्छा लुक देता है हमारी आइज़ को। यहाँ पे मैं आपको एक एक शेड्स का सॉच करके बता रही हूँ। ये जो शेड के सॉचेज़ हैं वो हैंड के हैं, ब्रश से भी काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है आइज़ पे। यहाँ पे जो आप कलर्स के सॉचेज़ देख रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया हैं और जैसा कि आपको पैलेट में कलर दिख रहा है वैसा ही आपको शेड आपके हाथों में और आपके आइज़ में दिखेगा। जो शेड हम देख रहे हैं ये सभी daily wear के लिए काफ़ी अच्छे हैं और आप इनसे कई सारे लुक्स क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो पार्टी वेयर हो और चाहे वो daily wear हो। तो आप अपने अकॉर्डिंग इस पैलेट को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मैट, शिमरी और हल्के से शीन वाले शेड्स भी मिल जाते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे अलग अलग लुक क्रिएट करने में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप शेड रेंज देख रहे हैं वो वो काफ़ी अच्छी है एक लुक क्रिएट करने पे आइज़ का। यहाँ पे जो मैं आपको सारे स्वॉचेस दिखा रही हूँ वो रो वाइज हैं, तो आप देख सकते हैं कि जैसा आपको पैलेट में कलर दिख रहा है as it is same he colour आपको मिलने वाला है। और जो ये eyeshadow palette है वो सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ का है, तो आप दूसरे पैलेट से अगर कंपेयर करेंगे तो इस रेंज में आपको इतना सस्ता, इतना अच्छा पैलेट नहीं मिलने वाला। इनकी जो आई शेडो की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और आँखों में लंबे समय तक ये रहते हैं। आपको चार पाँच घंटे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी आइज़ पे ये जैसे दिख रहे हैं वैसे ही दिखेंगे। अगर आप इनका हाई पिगमेंटेशन चाहते हैं तो आप आई शेडो के नीचे प्राइमर भी यूज़ कर सकते हैं। ये सभी शेड्स लगाने के बाद काफ़ी अच्छे दिखते हैं। और वेडिंग में अगर आपकी शादी होने वाली है और आप कोई अफोर्डेबल eyeshadow palette लेने की सोच रहे हैं तो आप ज़रूर लीजिए। आप देख सकते हैं कि जैसा आपको पैलेट में दिख रहा है as it is same colour ही आपको आपकी आइज़ पे आने वाला है। जो ये आई शेडो की क्वालिटी है वो आसानी से आप हाई एंड आई शेडो से कंपेयर कर सकते हैं। आप देख ही रहे होंगे कि मैं सिर्फ एक बार फिंगर टच कर रही हूँ और जो सॉच दे रही हूँ वो जैसा कि आपको दिख रहा है वैसा ही आ रहा है। बहुत ही बढ़िया eyeshadow palette है, आप इसे ज़रूर ख़रीदिए। इसका जो आप इसे जो वेट एंड वाइल्ड का आई शेडो आता है, उससे भी कंपेयर कर सकते हैं। और एनास्तासिया का जो eyeshadow palette है, उससे तो आसानी से आप देख सकते हैं कि कितना सिमिलर है। ऑब्वियसली एनास्तासिया का थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है तो उसकी पिगमेंटेशन थोड़ी ज़्यादा रहती है बट आप इसे आसानी से अलग अलग आई लुक के लिए क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ आपको पिक्चर्स दिखाई हैं, जिन जो ये लुक क्रिएट आप इस eyeshadow palette से कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, आप इसे आसानी से अलग अलग जगह पहन सकते हैं और बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल पाए।